नमस्कार दोस्तो आज हम लोग एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आये हैं यह वीडियो मिक्सर का है मिक्सर में एक सबके मिक्सर में यह प्रॉब्लम आती है आप लोग को इसकी नॉलेज होनी चाहिए क्योंकि कभी यह दिक्कत अगर आ जाएगी आपको अगर नॉलेज नहीं होगा तो आपका काम रुख सकता है इसलिए यह वीडियो में उस चीज को उस प्रॉब्लम को दूर क जला सकते हैं आपको मिस्तिरी के पास भी जाने नहीं यह नार्मल सबको पता होना चाहिए प्रॉब्लम तो चलिए वीडियो को चालू करते हैं और देखते हैं इस प्रॉब्लम को तो चलिए जली जली पहले मिक्सर को खोल लेते हैं मैंने पिछले वीडियो में आपको बता लेते हैं खुलने के लिए इसके चारो को चारो को नट को को पेन करना पड़ेगा और यह आप बहुत आसानी से बना सकते हैं मतलब इसमें कोई भी आपको बहुत ज्यादा दिमार्ग लगानी की ज़रूरत नहीं है यह प्रावल्म होता है बहुत लोग को नहीं पता होता है इ उसी सब चीजों को देखते हुए कि भाई लोगों को यह दिक्कत हो रही है इसको देखना चाहिए तो हम सुचे कि भाई एक बार वीडियो बना दें और इसमें कुछ प्रावलम भी है तो बदल भी देंगे हम तो चलिए आज आप लोग के लिए करिए अब यह देखिए मि यह देखिए कभी कभी होता क्या है कि आपका मोटर भी सही है चीक है कभी कभी होता है कि यह मोटर आपका सही है यह आपका स्विच सही है सब वायर ठीक है यह जो बोर्ड से वायर आती है दोनों यह भी आपका सही है उसके बाद भी मिक्सर नहीं चल रहा है तो लोग को अब कोई होता है कि चलते-चलते मिक्सी बंढ हो गई मिक्सी बंढ होने से आब आपका कोई वर्क नहीं कर रहा है सब आपने देख लिया नहीं हो रहा तो सब चीजों का एक चीज से इसी से मतलब होता है यह जो लगा हुआ है आपका इसको बोलते हैं Overload बोलते हैं इसको आप यह भी बोल सकते हैं कटाओट भी बोल सकते हैं जो आपको मन करें बोलिये यह होता क्या है बस कि अबर लॉड इसलिए इसका नाम पढ़ा है कि जब अगर मिकसी के उपर आप कोई चीज जैसे पीष रहे हैं पीषते वक्त वह उस यह आती है यह अपकी लाल वाली जो है डारे चो मैं से निकल के बोर्ड में से आते हुए इस ओवर्लोड स्विच में जाती है और इसंगा निकल रखेम आती है तभी एक मोडर कम यह और एक यह जो black वाली वायर है यह direct आपके जो यह mixer का जो यह लगा हुआ है number वाला switch इस पे आती है तो होता क्या है कि यह आपका एक मानगी चलिए कि cutout का काम करता है current को काड़ता है जिसके वाइसे आपकी mixi का motor safe रहे जले ना तो यह बहुत जरूरी चीज है और इसको इसी लिए मैं सोचाओ कि मैं इसको बताओं आप लोग को आप लोग कोई पता रहना चाहिए कि यह कैसे वर्क करता है क्या होता है कि आप लोग देख लिए एक बाद ध्यान से इस समय यह mixi में सब चीज ठीक है motor ठीक है सब वाइरिंग पूरा complete है कोई भी दिक्कत नहीं है अब इसमें सिर्फ इसका यह overload switch से ही problem है तो चलिए अब हम लोग इसको चेक किया जाए तो चेक करने के लिए mixer को light के board में लगाते हैं कि यह देखिए लाइन का board में mixer को कि लगा दियें और लगाने के बाद अब मैं इसका switch घुमाता हूं अब देखिए यह नहीं चल रहा है ठीक है यहां से देखिए चालू है switch switch चालू है और यहां से देखिए नहीं चल रहा है ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे एक बार पहले चेक करने के क्या करेंगे overload switch को sort करेंगे उससे आपको पता चल जाएगा खराब है कि अच्छा है तो पहले इसको बंद कर लीजिए यहां से अब बंद करके wire निकाल लीजिए भाई आप लोग अगर यह काम करें तो safety का बहुत ज्यादा ध्यान दिया करिए इ आँ इसको हम लोग बारी-बारी जो एक इसको निकालेंगे अब इसको हम लोग बारी-बारी इसको निकाल लेते हैं और यह देखे आप दुवारा जो है mixi को इसके पकड़ लीजिए पकड़ने कि बाद यह देखिए line का wire है line का wire को बोड में लगा इए यहां पे board में ने अब उसके बाद यहां पे mixer का एक point इसको घुमा दीजिए, एक point आप ऐसे घुमा दीजिए, घुमाने के बाद अब उसके बाद एक tester ले लीजिए, ठीक है, कोई भी लंबा हो, current न लगे और उसके बाद tester लेने के बाद, इसको आप दोनों को sort करवाईगे, इससे पता चल जा नहीं चला तो यह सई है इसी से अगर यह मतलब मिक्सी में कहीं और से प्रॉब्लम होती तो यह करने पर वो मिक्सी नहीं चलती ठीक है तो ऐसे आपको यह प्रॉब्लम हो गया कि क्या नम है यह सभी है ठीक है अब इसके बाद इसको अब आपको range वी अगर देखे होता क्या है आप लोग को मेन में रीजन यह हम बता दे कि यह भराब होने पर mix नहीं चलते जब overload पड़ता है ज्यादा प्रेस कर रहे हैं लेकिन यह काम नहीं कर रहा है मतलब यह एकडम खराब हो चुका है कि इसको हम लोग चेंज करते हैं और YouTube पर मैंने की निकाल के इन दोनों वायरों को इसे नीकाल के और उसके बाद आपका दोनों को आपस में सॉट कर देते हैं तो उससे होता क्या है कि भाई इसका तो जो यह ओभर जो भी यह स्वीच है यह जो इसको निकाल देने पर आप भाई मिक्षी पर लोड पड़े या ज्यादा करेंट आया कुछ भी हो मिक्षी तो टृप करेंगे नहीं तो डारेक्ट उसके जो मोटर होती है यह यह जो मोटर होती है इस मोटर हो गएरा मत करिए इसको जोड़िए नहीं कभी चालीस रूपय का आता है ओभर लोड स्विच वह आप ले आये मार्केट से उसको चेंज कर दीजे डारेक्ट कर दीजे हाँ अगर आपके घर में तुरंट मतलब की कोई काम आप अगर कर रहे हैं काम करते समय ही आपका वह चीज खराब हो गया मान किछ लिए आपके घर में मम्मी आपकी कोई काम कर रही है या सिश्टर ही कोई काम कर रही है मिक्सी पर मिक्सर चला रही है उसमें कुछ मे मेमान आये हुए कुछ पीस रही है और उसी दोरानी खराब हो गया तो यह मैं तुरंट का मैं सेलूसन बता रहा हूं मतलब इसको पर्माणेंट आप लोग मत सोच के रखिएगा कि पर्माणेंट ही ऐसे कर दें तुरंट के लिए मैं बता रहा हूं इसको पहले इसमें से भाण दीजिए ठीक है बाणने के बाद बम समय को से पीड़ेश में भी खराणने के बाद इसको फोरे दिवा छाड़ जाता है कि तो फोरे ऐसे को यह दुश्का आ पर द हम चैसे करके डाथ नेकिस है और देखिए ऑफ तो हो गया अब hospter अब आपे होने के आपको स्विच को चालू करना है अब मिक्सी को पकड़े रहेगा अब आधि आपका देखिए तुरंट का काम यह मिक्सी आपका तुरंट का मिक्सी का यह काम आपका हो सकता है ठीक है आप तुरंट इसको आप अपना कर लीजिए रुक जे एक मिनट इसको निकाल में अब आप लोग ऐसे करके अपना मिक्सर तुरंत आप अपना जो भी काम रुका हो उसको आप तुरंत कर लीजे करने के बाद फिर मार्केट से आप जाके एक ओभर लोड स्विच जो मैं लाया हूं मार्केट से ख़एद के मैं आप लोगो ठीक है आप लोग भी दो एंपर करी में लगाएगा यह ओबर लोड स्विच लेके आप वह काम अगर नहीं पुरुका है तो अगर रुक रहा है तो तुरंत उसको उस तरीके से बाइपास करके और आप लोग अगले दिन जाके एक ओभर लोड स्विच लाके आप इसको करें डिये गाई यह देखें पर छेट करके पहले बजर देख लिएगा इसका बजर भजर रही कि नहीं अगरे बजर बजर रहा है उसके बाद इस स्विच को ली जिएगा सुच में एक point को यहां लगाएगा ठीक है एक point यहां लगा लीजिये एक point यहां लगा लिजीए ठीक है यहां पर reading दिने इसको दबाक देखता हूं एक मिट यह छोड़ा है इन दोनों को ऐसे लगाने के बात दोनों प्रॉप को अब देखिए यह करेंड काड़ता है नहीं काड़ते देखिए आप लोग यह देखिए मैंने इसको प्रेस किया मीटर में डिर डिडिंग देखिए चालू हो गई अब लोग देखिए यह इसको इसे दबाये की तो छोड़ा देखिए का मतलों यह नहीं प्रॉप कर देखिए हैं तो यह दोनों को यह दोने के बास डेखिए कि बीप आरे एक नहीं साउंब अगर आएगी तो जान जिएगा यह आपका सही है इसको और अब तो हम लोग इसको लगा देते हैं, चलिए तो mixer grinder को ले लेते हैं, खोलना बहुत आसान है, इसको आप लोग खोलने के लिए, आप लोग बस क्या नामे की, इसको ऐसे पकड़िएगा, ठीक है, और इसको घुमाईएगा, इसको बस घुमाईएगा, ये खोल जाएगा, इसमें क आप इसे निकाल लीजिए इसको, बोल्ट को निकालने के बाद, ये देखे, ये हो गया, ठीक है, और उसके बाद ये देखे, इस पर ये बोल्ट जो है, इसमें ये इसके नाप का बना रहता है, इस पर आप डालना है, इसके बाद इसके अंदर से डाल के, और इसको बस हुमार है है कि यह आप लोग देखिए और और आप मत करेंगा प्लास्टिक टूड़ियाएगे दिश्क अब आप लोग क्या करिए गा मिक्सर को ले लिजिए गा और इन दोनों वायरों को निकाल के रोगलने के बाद इन इसमें फिर से जैसे लगा था उस पहले वैसे ही इसके बाद इस पर कर जो ग्रिप लगा था ग्रिप को भी आप लोग चड़ा दीजिएगा अब ग्रिप को चड़ाने के बाद अब आपका ये रेडी हो चुका है अब आप लोगो चेक अगर करना है तो यहां से मिक्सर का वायर लेके बोड में आप लोग लगाईए ठीक है और लगाने के बाद यहां से स्विच को मिक्सर को पकड़े रहीएगा और स्विच को चालू करिएगा और यह दबाने पर ही यह बंद हो गया अब मैं जब इसको छोड़ू गा तो फिर चालू हो जाएगा इसे यह हुआ कि यह आपका प्राप्राब्लम दूर हो गई यह सबके मिक्सर में यह प्राभ्लम आती है कि यह चीज सबके में लगा रहता है मिक्सर को दो बचाने के लिए क्योंकि अगर ये नहीं रहेगा तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि mixer की वफर अगर आप कोई काम कर रहा है, आपके फैमली में कोई काम कर रहा है, इसलिए company यद अपको लगा ़ंदे देते हैं, कि अगर जादा लोड पड़ेगा तो mixer जलने से बच सब्सक्राइब, आप इसको अपने से अपने घर पे असानी से रिपेर करिये कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है लेकिन यह कभी उसको डायरेक्ट मत करिएगा आप लोग क्योंकि डायरेक्ट करने से आप ही का मतलब की नुसकान हो सकता है 40 रुपय का समान आता है लेकिन आपका 2500 की मिक्सी को जलने से बचाता है ठीक है तो आप लोग कभी भी डायरेक्ट मत करिएगा यूटूब के वीडियो पे इतने वीडियो डाल देते हैं लोग डायरेक्ट भई आपका खराब हो गया है तो आप ऐसे करके इसको सही कर लिए आ हो जाएगा लेकिन बाद में ऐसा खराब होगा कि दुबारा फिर आपका सही होने लाइक बचेगा भी नहीं यह भी बता दे रहे हम आपको इसलिए हमेशा आप लोग यह सब चीजों का ध्यान दीजिएगा चोटी-चोटी प्राबलम और अगर आप लोग ध्यान नहीं दे और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और दूसरी वीडियो जब आएगी तो उसकी नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे जी ठीक है तो और सब भाईयो आज की वीडियों बस इतना ही अब अगले वीडियों में आपसे फिर मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कार